Hello Everyone, आप सबका स्वागत है। तो बच्चों, हम लोग नोमेनक्लेचर अभी सीख रहे हैं, जिसमें बच्चों हमने पिछले क्लास में कुछ बात किया था। जैसे हमने पिछले क्लास में सीखा था कि जो ब्रांच्ड अल्केन है और अनब्रांच्ड अल्केन है उसको नोमेनक्लेचर कैसे करना है वो हमने सीखा था। उसमें ही हमने देखा था कि कुछ जो रूल्स हमने बताया था उस रूल्स के अकॉर्डिंगली हमने सीखा था। जैसे अगर मान लीजिए कि दो सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ हो तो आप कैसे नोमेनक्लेचर करोगे, आप सिंगल लगा हुआ तो कैसे करोगे आप। जब दो में ही मान लीजिए नियरेस्ट रूल हमने बताया था, अगर नियरेस्ट रूल काम नहीं कर पा रहा हो तो आप कैसे नोमेनक्लेचर लिखोगे आप, ठीक है। अब उससे आगे हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। इससे आगे सीखने से पहले हमें कुछ टर्म को जानना होगा। वह टर्म क्या है तो आज के वीडियो में हम उस टर्म के बारे में जानेंगे हम। तो देखो क्या टर्म है। सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि कार्बन के टाइप्स क्या हैं। तो बच्चों, जो Organic Chemistry होते हैं, जो अल्केन समूह होते हैं, उसमें कई तरह के कार्बन होते हैं। अब ये कार्बन किस किस टाइप के होते हैं तो हम लोग आज पढ़ेंगे। हम लोग इसी तरह से हाइड्रोजन भी कई टाइप्स के होते हैं, वो क्या होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। तो चलिए एक एक करके पढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले हम जानते हैं कि Types of Carbon. जनरली बच्चों जो कार्बन होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। फर्स्ट हो गया आपको वन डिग्री कार्बन, या इसको Primary Carbon कहते हैं, ठीक है। सेकंड बच्चों होता है वह होता है टू डिग्री कार्बन, या इसको secondary Carbon, और ये हो गया बच्चों Primary Carbon. थर्ड होता है वह होता है थ्री डिग्री कार्बन या Tertiary Carbon, और जो फोर्थ होता है वह होता है फोर डिग्री कार्बन या Quarternary Carbon, ठीक है। तो जो अल्केन समूह होते हैं उस अल्केन समूह मेनली चार तरह के कार्बन होते हैं। वह कौन-कौन होते हैं तो वह मैंने ये बताई, ये चार तरह के कार्बन होते हैं। अब ये इस कार्बन को हम अल्केन समूह में पता कैसे करेंगे हम, तो चलिए एक एक करके हम लोग पता लगाते हैं कि Primary Carbon कौन सा है, secondary Carbon कौन सा है, Tertiary Carbon कौन सा है और Quarternary Carbon कौन सा है। तो सबसे पहले शुरू करेंगे हम Primary Carbon से कि Primary Carbon क्या होता है या वन डिग्री कार्बन। यह हमारा फर्स्ट नंबर होगा। इसको Primary Carbon के नाम से भी जाना जाता है। तो इसको पहले समझो।
ठीक है, क्या डेफिनेशन क्या है कि the carbon which is attached with one carbon atom, कि जो कार्बन एक कार्बन एटम से जुड़ा हुआ हो उस कार्बन को हम क्या कहेंगे, Primary Carbon कहेंगे या वन डिग्री कार्बन कहेंगे। जैसे देखो अब, जैसे कोई कंपाउंड हो इस तरह से, ये है। अब इस कार्बन में क्या है कि यह जो बच्चों कार्बन देख रहे हो, यह कार्बन कौन सा कार्बन है, तो यह कार्बन बच्चों आपको टू डिग्री कार्बन है, क्योंकि यह दो कार्बन से जुड़ा हुआ है। लेकिन यह जो कार्बन देख रहे हो, यह कार्बन, यह कार्बन कितने कार्बन जुड़ा हुआ है, तो यह कार्बन बच्चों एक कार्बन से जुड़ा, सिर्फ और सिर्फ इससे जुड़ा हुआ है। तो यह कार्बन क्या कहलाएगा आपको, वन डिग्री कार्बन कहलाएगा। ठीक है, इसी तरह से ये जो लास्ट वाले कार्बन देख रहे हो, यह कार्बन भी क्या है आपको, तो वन डिग्री कार्बन है। क्यों वन डिग्री कार्बन है? क्योंकि यह कार्बन सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए यह कार्बन क्या कहलाएगा आपको, वन डिग्री कार्बन कहलाएगा। अब यह कार्बन टू डिग्री है कैसे, तो अब उसके डिफिनेशन से हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो वन डिग्री को आपने समझ गया कि जो कार्बन सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन एटम से जुड़ा हुआ हो वह कार्बन क्या कहलाएगा आपको, वन डिग्री कार्बन या Primary Carbon कहलाता है। टू डिग्री कार्बन या secondary Carbon, अब ये क्या होता है, तो देखो क्या कह रहा है कि the carbon which is attached with two carbon atom is called two degree carbon या secondary कार्बन। जैसे देखो आप, जैसे मैंने बताया था कि C H three C H two C H three, तो इस एग्जाम्पल में बच्चों आप यह जो देख रहे हो यह कार्बन क्या आपको टू डिग्री कार्बन है। क्यों? क्योंकि यह इस कार्बन से और इस कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसके कारण से यह क्या हो गया, टू डिग्री कार्बन हो गया आपको। ठीक है, यहाँ पर भी मैंने बताया था आपको कि यह कार्बन क्या आपको टू डिग्री कार्बन है, यह कार्बन क्या है आपको टू डिग्री कार्बन है, क्योंकि यह कार्बन आप देख रहे हो यह इस कार्बन जुड़ा हुआ है और इस कार्बन से जुड़ा हुआ है। इसी तरह से यह कार्बन एटम इस कार्बन एटम से और इस कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, तो दो कार्बन एटम से जुड़े होने के कारण से यह क्या हो गया, टू डिग्री कार्बन हो गया। यह कार्बन क्या हो गया आपको, तो वन डिग्री जुड़ा हुआ था इसलिए वन डिग्री हो गया। यह दो कार्बन से जुड़ा हुआ है तो दो डिग्री हो गया। तो नॉर्मल सा है कि जो कार्बन एटम जितने कार्बन एटम से जुड़ा हुआ होगा वह क्या कहलाएगा आपको, वन डिग्री, टू डिग्री या थ्री डिग्री या फोर डिग्री कहलाएगा वो। ठीक है, तो हमने टू डिग्री देख लिया। अब हम देख सकते हैं थ्री डिग्री। तो थ्री डिग्री देखो कार्बन क्या है, तो थ्री डिग्री कार्बन या Tertiary Carbon. अब यह क्या होता है देखिए, the carbon which is attached with three carbon atom is called three degree carbon या Tertiary Carbon. अब इसके डेफिनेशन में क्या करा है कि जो कार्बन किससे जुड़ा हुआ हो, तीन कार्बन एटम से जुड़ा हुआ हो, तो वह क्या कहलाएगा आपको, Tertiary Carbon एटम कहलाएगा। अब थ्री डिग्री का एग्जाम्पल क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो थ्री डिग्री का एग्जाम्पल बच्चों होगा, जैसे आप लिखते हो किसी हाइड्रोकार्बन को इस तरह से। अब यह एक कंपाउंड है जिसका नामकरण आपने किया था, इसका नाम क्या लिखे थे आपने, तो टू मिथाइल प्रोपेन, और यह किस तरह का है, ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन है। ठीक है, तो इसमें यह जो कार्बन आप देख रहे हो, यह कार्बन कितने कार्बन जुड़ा हुआ है, तो यह कार्बन आपको एक इस कार्बन जुड़ा हुआ है, एक इस कार्बन जुड़ा हुआ है और एक इस कार्बन जुड़ा हुआ है। तो टोटल नंबर कितने कार्बन जुड़ा हुआ है, तीन। तो इसलिए यह कार्बन का क्या हो गया आपको, थ्री डिग्री कार्बन हो गया, या इसको Tertiary Carbon कहते हैं। बहुत आसान लग रहा है आपको, है ना। तो इसी आसानी से हम लोग केमिस्ट्री पढ़ने का प्रयास करेंगे, क्योंकि केमिस्ट्री बहुत ही आसान सब्जेक्ट है, लेकिन इसको आप सही से समझ नहीं पाते हो या आपके टीचर सही से समझा नहीं पाते हैं, जिसके कारण से यह थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। लेकिन हम इसको आसानी से करेंगे हम लोग, ठीक है। आप देख रहे हो कितना आसानी से आप समझ रहे हो, है ना, कि जो कार्बन वन डिग्री कार्बन जुड़ा हो वह वन डिग्री कहलाएगा, जो दो कार्बन जुड़ा हो टू डिग्री कहलाएगा, तीन डिग्री, तीन डिग्री क्या हो गया आपको, जो तीन कार्बन जुड़ा हुआ। इसी तरह से एक होता Quarternary Carbon, मतलब जो कार्बन चार कार्बन से जुड़ा हुआ, Q U A T E R N A R Y, quaternary carbon, या इसको फोर डिग्री कार्बन भी लिख सकते हैं हम। यह क्या होता है, तो देखिए, the carbon which is attached with four carbon atom is called four degree carbon या Quarternary Carbon. ठीक है, कि जो कार्बन चार कार्बन जुड़ा हुआ हो। जैसे इसका एग्जांपल देखो आप, जैसे हो गया C H three C C H three. अब इस जो कार्बन पे हमने दो सब्सटीट्यूएंट लगा दिया या दो ब्रांच लगा दिया, है ना, तो यह कार्बन क्या कहलाएगा, यह जो बीच वाले कार्बन देख रहे हो आप, यह क्या कहलाएगा, फोर डी कार्बन। क्यों? क्योंकि यह एक इस कार्बन से, एक इस कार्बन से, एक इस कार्बन से और एक इस कार्बन जुड़ा हुआ, तो यह कार्बन कुल चार कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, इसलिए यह कार्बन क्या कहलाएगा बच्चों,
फोर डिग्री कहलाएगा।
और यह पूछ देगा आपसे यह क्या है, तो यह क्या का है, क्या होगा, तो यह कार्बन सिर्फ और सिर्फ इस कार्बन जुड़ा हुआ है, तो यह वन डिग्री हो जाएगा। इसी तरह से यह भी क्या हो जाएगा, वन डिग्री हो जाएगा, यह भी क्या हो जाएगा, वन डिग्री हो जाएगा, यह भी क्या होगा, वन डिग्री होगा। ठीक है, क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ इस कार्बन जुड़ा हुआ है, लेकिन यह कार्बन इससे भी, इससे भी, इससे भी, इससे भी जुड़ा हुआ है, तो चार कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसलिए हो गया फोर डिग्री कार्बन। अब इन सबको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे देखो, जैसे एग्जाम्पल है C H three C H two C H C H two C C H three C H three C H two C H three C H three. अब बच्चों इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि इसमें कौन कार्बन क्या क्या है। तो जैसे देखो आप, ये फर्स्ट कार्बन क्या है, तो फर्स्ट कार्बन क्या है, यह एक कार्बन इससे जुड़ा हुआ है, तो यह क्या हो गया आपको वन डिग्री कार्बन हो गया। यह कार्बन क्या है, तो यह कार्बन इससे और इससे जुड़ा हुआ है, तो दो डिग्री कार्बन हो गया। अब यह कार्बन क्या है, तो यह कार्बन इससे, इससे और इससे जुड़ा हुआ है, तो कुल कितने हो गए आपको तीन, तीन डिग्री कार्बन हो गया। अब ऊपर वाले यह कार्बन, तो यह कार्बन आपको सिर्फ और सिर्फ इससे जुड़ा हुआ है, तो यह क्या हो गया वन डिग्री कार्बन हो गया। यह कार्बन किससे जुड़ा हुआ है, तो यह कार्बन इससे और इससे जुड़ा हुआ है, तो ये हो गया दो डिग्री कार्बन। अब यह कार्बन क्या हो गया, तो यह कार्बन इससे, इससे, इससे और इससे जुड़ा हुआ है, तो यह क्या हो गया बच्चों, तो यह फोर डिग्री कार्बन हो गया। यह कार्बन क्या हो गया आपको, तो यह हो गया इससे और इससे जुड़ा हुआ है, टू डिग्री कार्बन। यह क्या हो गया वन डिग्री कार्बन, यह भी हो गया वन डिग्री कार्बन, वन डिग्री, क्योंकि यह सब क्या है सिर्फ और सिर्फ इससे जुड़ा हुआ है। तो आपको इस तरह से निकालना रहेगा आपको, ठीक है। अब इसको क्वेश्चन के रूप में कैसे पूछा जाता है, थोड़ा सा एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको इस तरह से होगा, which type of carbon is present at third and fourth carbon. ठीक है, अब प्रश्न आपको इस तरह से दे रखेगा आपको। अब यह प्रश्न है, अब इस प्रश्न में आपको दे देगा कि इसमें थर्ड और फोर्थ कार्बन पे किस टाइप के कार्बन है, तो आप कैसे सॉल्व करोगे आप। तो इसको सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा आपको। इसको सबसे पहले जितना रूल हमने पढ़ाया था नामकरण के लिए वो सारा रूल लगा लेना है, तब जाके पता चलेगा इसमें काउंटिंग किधर से करेंगे तो थर्ड और फोर्थ आएगा, क्योंकि अगर उल्टा काउंटिंग कर लेंगे तो कोई और थर्ड और फोर्थ हो जाएगा, तो फिर गलत हो जाएगा आपका। तो इसमें जैसे देखो कि इसमें है वन टू थ्री, नज़दीक इधर से है वन टू थ्री फोर पे आ रहा है यह, है ना, इधर थ्री पे आ रहा है, तो काउंटिंग हमारा ये सही होगा। तो one two three four five six seven counting कर ली हमें। अब हमें क्वेश्चन क्या आ रहा, थर्ड और फोर्थ पे कौन कार्बन है, तो थर्ड हमारा ये हो गया, फोर्थ हमारा ये हो गया। बताया था कि बॉन्ड लाइन में कार्बन को हम लोग लिखते नहीं है, वह सब छुपा होता है। तो थर्ड पे यहाँ पे कार्बन है और यह भी लिख लो, यहाँ पे भी कार्बन है, ठीक है, और यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, ठीक है। तो थर्ड पे जो ये कार्बन है यह कितने कहाँ जुड़ा हुआ है, तो यह एक इससे जुड़ा हुआ, एक इससे जुड़ा हुआ, एक इससे जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे कौन सा कार्बन है, तो यहाँ पे हो गया थ्री डिग्री कार्बन। और फिर पूछा फोर्थ पे क्या है, फोर्थ ये है, तो यहाँ भी एक कार्बन होगा, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन। तो यह कार्बन कितने कहाँ जुड़ा हुआ है, तो एक दो तीन चार, तो यहाँ पर का कार्बन क्या आपको फोर डिग्री कार्बन होगा।
ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आपको नॉर्मली आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। अगर आप आगे तैयारी करते हो, मान लीजिए नीट की तैयारी करते हो, आईआईटी की तैयारी करते हो, तो वहाँ सब पे ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Types of Hydrogen. Hydrogen के टाइप क्या है? Types of Hydrogen. Hydrogen बच्चों मेनली तीन प्रकार के ही होते हैं। कौन-कौन होते हैं? तो फर्स्ट हमारा होता है वन डिग्री हाइड्रोजन या Primary hydrogen, दूसरा होता है टू डिग्री हाइड्रोजन या Secondary Hydrogen, और तीसरा होता है थ्री डिग्री हाइड्रोजन या Tertiary Hydrogen. अब ये वन डिग्री हाइड्रोजन क्या होता है? तो फर्स्ट देखो आप, one degree hydrogen, sorry one degree hydrogen या primary hydrogen. The hydrogen atom which is present at primary या 1 degree carbon is called 1 degree hydrogen या Primary hydrogen. सेकेंड हमारा है 2 डिग्री हाइड्रोजन या Secondary Hydrogen. यह क्या होता है? तो देखो, the hydrogen atom which is present at secondary या 2 degree carbon is called टू डिग्री हाइड्रोजन या सेकेंडरी हाइड्रोजन। ठीक है, अब यहाँ पे कहा जो हाइड्रोजन किस पे हो, तो टू डिग्री कार्बन पे हो, वह क्या कहलाएगा आपको, टू डिग्री हाइड्रोजन या सेकेंडरी हाइड्रोजन कहलाएगा। जो हाइड्रोजन वन डिग्री पे हो, वन डिग्री कार्बन पे हो, वह क्या कहलाएगा, वन डिग्री हाइड्रोजन या प्राइमरी हाइड्रोजन कहलाएगा। इसी तरह से तीसरा होता है आपको थ्री डिग्री हाइड्रोजन या Tertiary Hydrogen. अब यह क्या होता है देखो, the hydrogen atom which is present at three degree carbon या Tertiary Carbon is called three degree hydrogen या Tertiary Hydrogen. ठीक है, समझ में आ रहा है आपको, है ना, कि जो हाइड्रोजन किस पे हो, वन डिग्री कार्बन पे हो, वह प्राइमरी हाइड्रोजन कहलाएगा। जो हाइड्रोजन क्या हो, टू डिग्री कार्बन पे हो, वह सेकेंडरी कहलाएगा। जो हाइड्रोजन थ्री डिग्री कार्बन पे हो, वह टर्शियरी कहलाएगा आपको। अब जैसे एग्जांपल देखते हैं, है ना, जैसे देखो यहाँ पर है C H three C H C H two C C H three C H three C H three. अब जैसे देखो कि यह कार्बन क्या है बच्चों, तो यह कार्बन सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन जुड़ा हुआ, तो यह कार्बन क्या होगा, वन डिग्री कार्बन है। तो इस वन डिग्री कार्बन पर ये जो तीन वो हाइड्रोजन देख रहे हो, यह तीनों के तीनों हाइड्रोजन क्या कहलाएगा आपको, प्राइमरी हाइड्रोजन कहलाएंगे। ठीक है, इसी तरह देखो यह कार्बन कितने कार्बन जुड़ा हुआ, तो एक इससे और एक इससे जुड़ा हुआ है, तो यह क्या हो गया, टू डिग्री कार्बन हो गया। तो टू डिग्री कार्बन, सॉरी यहाँ पे सी एच टू होगा। इस टू डिग्री कार्बन पे कितने हाइड्रोजन हैं, तो इस टू डिग्री हाइड्रोजन पे कार्बन पे दो हाइड्रोजन है, तो यह क्या कहलाएगा आपको, तो टू डिग्री हाइड्रोजन कहलाएगा। अब जैसे देखो कि यहाँ पे मैं ऐसा लिख दिया हुआ, ठीक है, यह कार्बन एटम कितने कार्बन जुड़ा हुआ है, तो एक इससे, एक इससे और एक इससे दो हो गया और एक तीन हो गया, तीन कार्बन से यह कार्बन जुड़ा हुआ तो यह थ्री डी कार्बन हो गया। इस थ्री डी कार्बन में जो यह जो हाइड्रोजन है, यह हाइड्रोजन क्या कहलाएगा बच्चों, तो थ्री डिग्री हाइड्रोजन कहलाएगा। समझ रहे हो ना कि जो हाइड्रोजन आपको वन डिग्री कार्बन पे हो, जो हाइड्रोजन वन डिग्री कार्बन पे हो वह क्या कहलाएगा आपको? वन डिग्री हाइड्रोजन या Primary hydrogen कहलाएगा। जो हाइड्रोजन टू डिग्री कार्बन पे हो वह क्या कहलाएगा आपको? टू डिग्री हाइड्रोजन या secondary Hydrogen कहलाएगा। इसी तरह से जो हाइड्रोजन थ्री डिग्री कार्बन पे हो वह क्या कहलाएगा? थ्री डिग्री हाइड्रोजन या Tertiary Hydrogen कहलाएगा। अब देखो क्या क्वाटनरी हाइड्रोजन होते हैं? तो नहीं, क्वाटनरी हाइड्रोजन नहीं होते। क्यों नहीं होते? तो यह देखो, यह क्या आपको फोर डिग्री कार्बन एटम है, तो फोर डिग्री कार्बन एटम पे कोई हाइड्रोजन है? नहीं है। पूछोगे सर क्यों नहीं है? क्योंकि कार्बन का वैलेंसी चार होता है, तो चार कार्बन के साथ बना लिया तो कोई बचा नहीं हाइड्रोजन के लिए, तो यहाँ पे क्या होगा, एक भी हाइड्रोजन नहीं है, है ना। तो जिसके कारण से फोर डिग्री कार्बन पे क्या होता है, एक भी हाइड्रोजन नहीं होते हैं, इसके कारण से फोर डिग्री हाइड्रोजन या क्वाटरनरी हाइड्रोजन एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये था आपका आज का टॉपिक था। तो आज के टॉपिक में हमने है ना Types of Carbon और Types of Hydrogen पढ़ा हमने।